आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम भारत की जनगणना जो 2011 में हुई है, उस संबंध में जो रिपोर्ट जारी किया गया है, उस संबंध में आज हम पढ़ेंगे। हमेशा ही प्रश्न इससे, चाहे वह BPSC हो, UPSC हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। जनगणना कराने का दायित्व जो है केंद्र सरकार को सौंपा गया है और यह जनगणना संगठन जो है केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। भारत में पंद्रहवीं यह जनगणना था 2011 का, लेकिन स्वतंत्र भारत की यह सातवीं जनगणना था। जाति आधारित जनगणना की मांग इसमें की गई थी, जिसे स्वीकार कर लिया गया था। शुरू में इसे स्वीकार नहीं किया गया, परंतु दबाव में आने के बाद प्रणब मुखर्जी के द्वारा जाति आधारित जनगणना को स्वीकृति दी गई थी। कांग्रेस के समय में चूँकि यह जनगणना हुआ था, उस समय के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी थे, उन्होंने इसकी स्वीकृति दी थी। लेकिन इससे पहले 1931 में पहली बार जाति आधारित जनगणना हुई थी। चूँकि उस समय ब्रिटिश सरकार ने भारत में फूट डालो और शासन करो की नीति के अंतर्गत 1931 में जाति आधारित जनगणना कराया था। और वर्तमान में अभी बहुत सारे ऐसे दल की मांग थी कि जाति आधारित जनगणना कराई जाए, तो सरकार ने इसे मंजूर कर लिया। इसका शुभंकर प्रगणक शिक्षक था, आदर्श वाक्य था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 में लॉर्ड मेयो के समय हुई थी, लेकिन नियमित जनगणना की शुरुआत जो है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के समय हुई थी, ब्रिटिश काल में। अठारह सौ इक्यासी में जो जनगणना शुरू की गई थी उसका जनगणना आयुक्त डब्ल्यू डब्ल्यू प्लोडन थे। स्वतंत्र भारत के पहले जनगणना आयुक्त जो थे वह आर ए गोपालास्वामी था और उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में यह जनगणना कराई गई थी। वह उन्नीस सौ उनचास से तिरपन तक इसके आयुक्त के अध्यक्ष बने रहे थे। आधुनिक विश्व में जनगणना कराने का श्रेय स्वीडन को जाता है और दशकीय जनगणना जो भारत में अभी होता है उसको शुरू करने का दायित्व सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में अमेरिका को जाता है। 2011 में राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर तैयार किया गया है, NPR, जिसका अर्थ है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। इसमें नाम दर्ज कराना जरूरी है। चूँकि यह कांग्रेस के समय ही इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन वर्तमान समय में बीजेपी की सरकार जो है इस पर जोर दे रही है। जिसका नाम NPR, NPR में होगा उसे भारत का नागरिक माना जाएगा, नहीं तो उसको NPR नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर में नाम दर्ज कराना बहुत ज़रूरी है। वर्तमान सरकार का ऐसा मानना है। सभी नागरिकों के पंद्रह विवरण दर्ज उसमें कराए जाएंगे। पंद्रह वर्ष या उससे ऊपर के नागरिकों का विवरण उसमें दर्ज होगा। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 ईस्वी के अनुसार वर्ष 2045 तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य है। यानी भारत में जो जनसंख्या बढ़ रहा है उसको रोकने के लिए निर्धारित किया गया है कि 2045 तक जो है जनसंख्या पर नियंत्रण कर लिया जाएगा। महाविभाजन वर्ष भी है 1921 ईस्वी को माना जाता है। महाविभाजन वर्ष इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस समय जनसंख्या का जो वृद्धि है वो ऋणात्मक हुआ था, minus zero point three percent, यानी घट ही गया था, बढ़ा नहीं था। इसीलिए 1921 ईस्वी को महाविभाजन वर्ष के रूप में माना जाता है। जनसंख्या का सबसे ज़्यादा वृद्धि जो है उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के ईस्वी के बीच में हुआ है। इसे औसत वार्षिक घातीय वृद्धि दर भी कहा जाता है। उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच में तेज़ी से जनसंख्या भारत में बढ़ा था।